जय हिंद साथियों, नमस्कार। कैसे हो आप सभी? उम्मीद है सभी सकुशल होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने अध्ययन में व्यस्त होंगे। मैं P.C. Rojh आपके अपने परिवार हिमालय एजुकेशन हब पर आपका हार्दिक अभिनंदन, स्वागत करता हूं। तो साथियों, आज हम जो है वो चर्चा करने जा रहे हैं। आगामी आपको पता है कि एक जोरों शोरों से चर्चा हो रही है रीट भर्ती परीक्षा पर, अध्यापक भर्ती परीक्षा। तो उसी पर हम एक परिचर्चा करने जा रहे हैं, जिस पर मैं आपको हिंदी पाठ्यक्रम के बारे में L1 L2 संपूर्ण परिचर्चा अपने करेंगे। तो साथियों, अगर अपने बात करें तो एक बात तो आप ये ध्यान रखिएगा कि मेहनत के अलावा कोई उपाय नहीं है। एक सामान्य अपने बात करते हैं कि फलाना किस्मत की वजह से रह गया है ना, वो किस्मत की वजह से रहा किस मुकाम पर जाकर है, जब मेहनत से किस्मत तक वो खींच कर ले गया खुद को। घर बैठे हाथ पर हाथ धरे तो सफलता नहीं मिलने वाली है। वो कुछ पंक्तियां यूं थी कि शहर की हद से निकली तो गांव-गांव चली, कुछ मुसीबतें मेरे संग पांव-पांव चली। शहर की हद से निकली तो गांव-गांव चली, कुछ मुसीबतें मेरे संग पांव-पांव चली। सफलता की धूप में ये तजुर्बा हुआ, सफलता की धूप में तपे तो ये तजुर्बा हुआ, वो क्या ही जिंदगी है जो छांव छांव चली, वो क्या ही जिंदगी है जो छांव छांव चली। तो कष्ट सहन करके ही, तप कर ही सोना बना जा सकता है। तो इसी कड़ी को अपने आगे बढ़ाते हुए मैं आपको जो है वो हिंदी व्याकरण और शिक्षण विधियां जो पूरा का पूरा भाग है वो संक्षिप्त रूप से अपने चर्चा करते हैं, विस्तृत रूप से चर्चा करते हैं, मैं आपको बताऊंगा पूरा, सुनिएगा आप। तो सबसे पहले अपने बात करें अगर, तो बात आती है L1 की। बात किसकी आती है हमारे लेवल 1 बीएसटीसी के मेरे अध्यापक अध्यापिका साथी। तो L1 की अगर अपने बात करें तो L1 में देखिए भाषा अगर प्रथम है हिंदी, तो इसके आपको सबको पता है, सामान्य व्यवहारिक जानकारी आपको रहती है कि 30 प्रश्न आएंगे और 30 ही अंक रहेंगे। पात्रता परीक्षा की बात हो रही है हमारी L1 की, लेवल 1 स्तर प्रथम, ठीक है। तो एक तो इसमें अपठित गद्यांश, निम्नलिखित व्याकरण संबंधी प्रश्न, ठीक है, आपको एक गद्यांश दिया जाएगा, ठीक है। और देखिए गद्यांश वो होता है जिसमें लेख संबंधी विवरण दिया होता है, और पद्यांश या पद्य वो होता है जिसमें काव्य और साहित्य के मिश्रण होता है। तो सुनिएगा आप, पहले अपने बात करें तो देखो प्रश्न क्या पूछेगा, एक पद गद्यांश दिया जाएगा आपको, मान लो उस गद्यांश में कहीं भी उसने एक शब्द दे दिया कृत्रिम, क्या शब्द दे दिया? कृत्रिम। अब वो क्या करेगा, पूरे के पूरे उस वाक्य में से कृत्रिम शब्द उठाएगा और नीचे लिखेगा कृत्रिम शब्द का विलोम शब्द रहेगा। तो कृत्रिम के दो विलोम शब्द होते हैं, प्राकृतिक भी होता है, नैसर्गिक भी होता है, वो जो उचित रहेगा वो एक दे देगा ना। तो ऐसे, तो उसमें एक तो आपका क्या रहेगा, पर्यायवाची रहेगा, विलोम शब्द रहेगा, विलोम शब्दों को विलोमार्थक पद भी कह देते हैं। वाक्यांश के लिए एक शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द का मतलब है कि वाक्य को आपका एक टुकड़ा दिया जाएगा, उस टुकड़े के लिए एक शब्द चयनित करना होता है। जैसे उदाहरण के रूप में उसने दिया कि जिसके पास धन न हो निर्धन, और इससे भी महत्वपूर्ण वो देता है जिसके पास कुछ नहीं हो, ऑप्शन में निर्धन भी देता है, अकिंचन भी देता है। तो ध्यान रखना, जिसके पास धन नहीं हो वो निर्धन, और जिसके पास कुछ नहीं हो अकिंचन। जैसे जिसके कोई संतान न हो निसंतान, लेकिन वो लिखता है जिसे स्त्री के कोई संतान न हो बांझ। तो इस तरह वाक्यांश के लिए वाक्य का एक टुकड़ा मिला, उसके लिए एक शब्द चुनना है। इसके बाद देखिए आपके शब्दार्थ, शब्दों के अर्थ बताने, शब्दार्थ में शब्दों के क्या शब्द प्लस अर्थ से बना है, शब्दों के अर्थ बताने, ठीक है। ये एक प्रकार से पर्यायवाची से संबंधित ही बात होगी, आपको कोई शब्द दिया जाएगा उसका अर्थ बताना होता है ना। अच्छा, जैसे मान लो उदाहरण के रूप में भुजंग शब्द दे दिया, तो भुजंग किसको कहते हैं, सर्प या सांप को कहते हैं ना। शब्द शुद्धि आपकी रहेगी, ठीक है। इसके बाद अपने बात कर रहे हैं चार महत्वपूर्ण टॉपिक, संधि, समास, उपसर्ग और प्रत्यय रहने वाले। और सुनिए, विकारी शब्द चार होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। इसमें से तीन विकारी शब्द आपको दिए गए, संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण। और अविकारी या अव्यय शब्द पूरा ही दिया गया है। सामान्यतः बच्चे जो है उनका संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय नाम सुने होते हैं, अव्यय नाम कहीं नहीं सुना होता। अव्यय शब्दों को अविकारी शब्द भी कहा जाता है। और ये चार होते हैं, ये वो होते हैं जिनका रूप परिवर्तित नहीं होता है, ज्यों के त्यों रहते हैं। जैसे उदाहरण के रूप में क्रिया, विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक, इनको अव्यय या अविकारी कहा जाता है। रेखांकित शब्द का अर्थ स्पष्ट करना शब्दार्थ टॉपिक आ ही गया। अच्छा, इसके बाद देखिए वचन, दो भेद होते हैं, एक वचन और बहुवचन। संस्कृत में तीन होते हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। हिंदी में दो ही रूप स्वीकार्य हैं, एक वचन और बहुवचन। इसके बाद अपने बात करें काल की। अच्छा, काल के तीन भेद, भूत, वर्तमान, भविष्य, उस पर चर्चा। अच्छा, लिंग ज्ञात करना यानी शब्दों का स्त्रीलिंग व पुल्लिंग ज्ञात करना। लिंग के संस्कृत में तीन भेद होते हैं, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और उभयलिंग, या उसको नपुंसक लिंग भी बोल देते हैं। हिंदी में दो ही हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। और आप देखिए साथ साथ दिए गए शब्दों का लिंग, वचन व काल बदलना भी, ठीक है। अच्छा, ये बातें हुई हमारी किसके बारे में? एल वन के बारे में बात चल रही है। भाषा प्रथम अगर आपकी रहे पात्रता परीक्षा की। और सुनिए, वाक्य रचना, वाक्य के अंग कितने होते हैं? दो होते हैं, उद्देश्य और विधेय। उद्देश्य कहते हैं कर्ता को, विधेय कहते हैं क्रिया को। तो मुख्य रूप से चर्चा ये रहेगी। वाक्य के प्रकार अलग अलग प्रकार होते हैं ना, जैसे रचना के आधार पर वाक्य सरल, संयुक्त और मिश्र। अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद होते हैं, तो वाक्य के अलग अलग प्रकार। और एक बड़ा ही छोटा और सुंदर सा टॉपिक है पदबंध। पदबंध का मतलब है, पद कहते हैं शब्द कोई, शब्दों का एक बंध होगा, टुकड़ा होगा। हमें बताना है कि उस बंध ने किस व्याकरणिक इकाई का काम किया, संज्ञा का, सर्वनाम का, विशेषण का, क्रिया का या अव्यय का। इसके बाद मुहावरे आएंगे, लोकोक्तियां रहेगी और आपका एक टॉपिक रहेगा विराम चिन्ह। चिन्ह शब्द बड़ा महत्वपूर्ण है, भी ध्यान रखना। ये तो ये शुद्ध है पूर्णतः, या आप है के पैर में र लगाइए, न लगाइए सॉरी, ये पूर्णतः शुद्ध है, लेकिन हम लिखते हैं चिन्ह, ध्यान रखना चिन्ह शब्द पूर्णतः अशुद्ध है। चिन्ह कोई शब्द नहीं होता। क्या होता है, समय के साथ कुछ शब्द हम ऐसे प्रचलित कर देते हैं जो हमने अपनी जीभ की सरलता के लिए गलत बोलने शुरू कर दिए। जीवा की सरलता का मतलब समझिए, जैसे हमें चिन्ह बोलना थोड़ा कठिन लगता है, हमारी जीभ जो है वो बोलने में परेशानी महसूस करती है, तो अपने, हमने अपनी जीवा की सरलता के लिए इसको चिन्ह बोलना शुरू कर दिया, फिर चिन्ह ही लिखना शुरू कर दिया। ये शब्द पूर्णतः क्या है, अशुद्ध है। चिन्ह शब्द शुद्ध होता है, ठीक है। इसके बाद अपने आगे बात करें तो भाषा की शिक्षण विधि आ गई, ठीक है, उपागम आ गए, भाषा दक्षता का विकास, विकास का क्रम रहेगा हमारा, ठीक है। भाषाई कौशल आपको पता है चार है, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, और इनका यही क्रम रहता है। आप देखो, बच्चा सबसे पहले सुनता है, फिर सुनकर उसको बोलता है, फिर उसके बाद देखिए पढ़ना सीखता। आप देखो स्कूल में बच्चा जाता है तो पहले उसको पढ़ना सिखाते हैं, कह कबूतर, लिखना बाद में। तो पहले पढ़ना सीखता है, उसके बाद क्या सीखता है, लिखना। क्या क्या चुनौतियां रहती है भाषा शिक्षण में, शिक्षण अधिगम सामग्री, पाठ्य पुस्तक, बहुमाध्यम शिक्षण के अन्य संसाधन, ठीक है। अच्छा, भाषा शिक्षण में मूल्यांकन, उपलब्धि परीक्षण, निर्माण, समग्र सतत मूल्यांकन, उपचारात्मक शिक्षण, ठीक है, भी क्या क्या निदान, क्या क्या उपचार किए जा सकते हैं, किस किस प्रकार से चीजों को सरल बनाया जा सकता है, ठीक है। तो ये बातें। और सुनिए, सबसे महत्वपूर्ण भाग क्या रहने वाला है, सबसे महत्वपूर्ण भाग रहने वाला है आपकी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तकें। आप ध्यान रखिएगा, वैसे तो एक से छह ही है, लेकिन मेरा यह मानना है कि एल वन के बच्चे को, अभ्यर्थी को एक पहली क्लास से आठवीं तक की पहली से आठवीं तक की जितनी भी पुस्तकें हैं माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की, वो हर हाल में अवश्य पढ़नी चाहिए। तो एक तो ये ध्यान रखिएगा, है ना, ये रहा 21-22 पाठ्य पुस्तकों के आधार पर होगा। किसका? प्रश्नों का मापदंड एक से पांच, ठीक है। तो मैं तो ये कहता हूं कि आप एक से आठवीं तक की पढ़िए, क्योंकि जो आपका जीके का स्तर रहता है वो आठवीं तक के प्रश्न भी आ जाते हैं और उसमें सारा ही कवर हो जाता है, फिर आपको कोई परेशानी नहीं होगी, ठीक है। कठिनाई का स्तर ये देख लो, दसवीं तक की पाठ्य पुस्तकों का होगा। इसलिए मैंने कहा कि एक से आठवीं तक तो जरूर पढ़िए, प्रश्नों की कठिनाई का स्तर दसवीं तक भी रहेगा, साफ स्पष्ट शब्दों में लिखा गया ना। इसके बाद अपने बात करते हैं एल वन मेंस। छोटा पार्ट रहेगा थोड़ा, क्योंकि एल वन में फिर काफी सारे सब्जेक्ट आएंगे आपके, विषय ज्यादा बढ़ जाएंगे, तो उस आधार पर कितने अंक रहेंगे? दस अंकों का एक भाग रहेगा। दस अंकों के भाग में हिंदी में एक तो क्या आएगा आपके? संज्ञा। कौन सा टॉपिक रहेगा? संज्ञा। इसके बाद अपने बात करें सर्वनाम, ये तो आपके लैंग्वेज फर्स्ट में थे ही ना, प्री में। अच्छा, विशेषण आ गया, क्रिया नहीं था, इस बार क्या जुड़ा है? क्रिया जुड़ा है। विशेषण हो गया, क्रिया हो गया। और सुनो, आप गौर करना कि पिछले में आया था अव्यय शब्द, और उस अव्यय के अविकारी के मैंने चार भेद बताए थे आपको, ना, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। उसमें से एक ही भाग लिया गया है क्या? क्रिया विशेषण। तो ध्यान रखना, विशेषण अलग टॉपिक होता है, क्रिया अलग टॉपिक होता है, और क्रिया विशेषण पूर्णतः अलग टॉपिक होता है। इस पर चर्चा करेंगे अपने। और क्या रहेगा हमारा? संधि रहेगा, समास रहेगा, उपसर्ग प्रत्यय नहीं है। शब्द रूपांतरण, शब्द रूपांतरण वही लिंग वचन कारक काल वाच्य। और इसमें क्या आएगा? शब्द शुद्धि, मुहावरे और लोकोक्तियां। ये दस अंकों का हमारा भाग रहने वाला है किसमें? मेन में, एल वन मेंस में, मुख्य परीक्षा में। अब अपने बात करते हैं लेवल टू की। थोड़ा सा पाठ्यक्रम जो है वो एल टू में ज्यादा विस्तृत है, लेकिन एल टू प्री की बात हो रही है साथियों, ध्यान रखिएगा। इसके बीच में मैं एक सूचना और दे दूं आपको कि हिमालय एजुकेशन हब जो लगातार नए प्रतिमान स्थापित करता जा रहा है, उन्होंने रीट की जो शुरुआत है वो कर दी है, आगाज कर दिया गया है 25 तारीख से। कब से कर दिया गया है? 25 जुलाई से बैच शुरू है साथियों। तो आप सभी जो है वो अपनी तैयारी को परिपक्व करना चाहते हैं और अधिक मजबूत करना चाहते हैं, अपना चयन सुनिश्चित करना चाहते हैं, तो एक बहुत ही बेहतरीन टीम के साथ आपके सामने जो है वो प्रस्तुत होगी हिमालय एजुकेशन हब की टीम, और आपकी तैयारी को और धार देगी, जिसमें आपको पहली बात तो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड एनसीईआरटी आधारित जो परीक्षा पैटर्न है उस परीक्षा पैटर्न के आधार पर आपको संपूर्ण पाठ्यक्रम करवाया जाएगा। नियमित कक्षाएं रहेगी आपकी, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी। 25 तारीख से ही बैच शुरू है और 25 तारीख को ही सेमिनार है, और बहुत ही छोटा संक्षिप्त सेमिनार रखा गया है ताकि बच्चों का यह कीमती समय, अब जब भर्ती आने ही वाली है, अनावश्यक व्यर्थ न किया जाए। तो छोटा सा एक संक्षिप्त सेमिनार है, उसी के बाद उसी दिन आपकी ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों कक्षाएं शुरू है। तो साथियों एक बार आप अवश्य जांचिएगा कि आपके लिए सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म कौन सा है, उसके बाद आप अपना निर्णय लीजिएगा, ठीक है। और सुनिएगा, अपने अगर बात करें तो आपको मैं हेल्पलाइन नंबर दे दूंगा अंत में, अगर किसी भी वस्तु विषय से संबंधित आपको जानकारी लेनी हो तो आप उस हेल्पलाइन नंबर पर भी ले सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है। अच्छा, अब अपने बात करते हैं इस पर आगे और, तो ध्यान रखिएगा, भूलिएगा मत, 25 तारीख से आपके बैच शुरू हैं REET L1 L2 के प्री और मेंस दोनों के, ध्यान रखिएगा साथियों, ठीक है। फीस से संबंधित किसी भी विषय से, अध्यापक से, समय से संबंधित, स्थान से संबंधित कोई भी जानकारी लेनी, वैसे आपको पता है कि Jaipur Riddhi Siddhi चौराहा जो है, उस चौराहे, मेन चौराहे पर ही स्थित है हिमालय एजुकेशन हब, तो आप ऑफलाइन के लिए वहां पधार सकते हैं। ऑनलाइन जो है वो Himalaya Edu Hub ऐप पर आपको संपूर्ण कोर्स मिलने ही वाला है। और सुनिए, आपको जो है वो विषयवार टेस्ट, जैसे ही आपका टॉपिक कंप्लीट होता है, आपका जो है प्रकरण बिंदु जो है वो पूरा होता है, वैसे ही आपका टेस्ट रहेगा। उसके बाद सिलेबस वाइज भी टेस्ट रहेंगे और टॉपिक वाइज भी आपके टेस्ट रहने वाले हैं। नोट्स आपको मिलेंगे, ऑनलाइन जो बच्चे हैं उनको रिकॉर्डेड और लाइव दोनों क्लासेज मिलेगी, पीडीएफ मिलेगी, और समय रहते आपका सिलेबस पूरा करवा के, और सबसे बढ़िया बात रिवीजन क्लासें भी दी जाएगी। तो आप जो है वो बेहतरीन कंटेंट के लिए, सुनिश्चित चयन के लिए जुड़िए। अच्छा, अब अपने बात करते हैं L2 की ना। L2 में भाषा फर्स्ट की जो क्या रहने वाली हिंदी, वही 30 प्रश्न और 30 अंक, ठीक है, वही अपने बात करें। अब L1 से इसमें क्या भिन्न है? एक तो तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी, और ये शब्द जो हैं इनको कहा जाता है उत्पत्ति के आधार पर शब्द। क्या कहा जाता है? उत्पत्ति के आधार पर शब्द कहा जाता है इनको, ठीक है। उत्पत्ति, आप बताओ शब्दों की उत्पत्ति कहां से होती है? भाषा से। अगर संस्कृत भाषा से हुई है तो वो तत्सम शब्द, हिंदी भाषा से हुई तद्भव शब्द, स्थानीय भाषाओं से हुई तो देशज शब्द, और विदेशी भाषाओं से हुई विदेशी शब्द। इसके बाद आपका रहेगा पर्यायवाची, विलोम शब्द, एकार्थी, उपसर्ग और प्रत्यय।
ये रहने वाले। और क्या रहने वाला? संधि, समास, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, विशेष्य। विशेषण और विशेष्य एक ही टॉपिक है, कोई अलग अलग टॉपिक नहीं है। विशेषण वो शब्द होते हैं जो विशेषता बताते हैं और विशेष्य वे शब्द होते हैं जिसकी विशेषता बताई जाती है। ठीक है, फिर आपके अव्यय आगे, अव्यय या अविकारी चार होते हैं। वाक्यांश के लिए एक शब्द आया, शब्द शुद्धि आया। और अपठित गद्यांश जो है उस पर निम्न बिंदु है जिसमें रेखांकित पदों का अर्थ स्पष्ट करना है। अच्छा, और क्या है? वचन है, काल है, लिंग है। और दिए गए शब्दों का लिंग, वचन और काल बदलना और राजस्थानी शब्दों के हिंदी रूप भी बताने हैं। जैसे राजस्थानी को शब्द आ गयो टोडियो, तो टोडियो किन्ने बोला आपा? ऊंट के बच्चे को बोला जाता है ना, तो ऐसे शब्द टोडियो के हुए, इडूणी के हुए, तो राजस्थानी शब्दों के हिंदी अर्थ समानार्थक अर्थ बताने। ये हमारा रहेगा एल टू प्री का पाठ्यक्रम। ठीक है, अब इसमें और देखिए क्या है, वाक्य रचना कैसे होती है, वाक्य के अंग, उद्देश्य और विधेय, वाक्य के प्रकार, रचना या बनावट के आधार पर, अर्थ के आधार पर, पदबंध, मुहावरे, लोकोक्तियां और विराम चिन्ह। और मैंने कहा था ना त्रुटि होती है सबसे सामान्यतम चिन्ह ही लिखते हैं जो अशुद्ध है चिन्ह, ये शब्द शुद्ध है। फिर अपने आप शिक्षण विधियों पर वही शिक्षण विधि, उपागम और भाषा दक्षता का विकास। भाषाई कौशल चार हैं, हिंदी भाषा शिक्षण में क्या-क्या चुनौतियां हैं और उन चुनौतियों का जो है वो उपचारात्मक शिक्षण क्या हो सकता है, समग्र और सतत मूल्यांकन है उपलब्धि परीक्षण का, और भाषा शिक्षण में मूल्यांकन। अच्छा, पाठ्य पुस्तक सामग्री, बहुमाध्यम और शिक्षण के अन्य संसाधन भी है। और इसका स्तर कहां तक रहने वाला है? कक्षा बारह तक। तो एल टू के अभ्यर्थी ये बात ध्यान रखें कि उनको एक से लेकर दसवीं तक तो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तकें पढ़नी ही है हर हाल में। क्लियर है इसमें, नो डाउट, कोई दिक्कत नहीं है। और अब सबसे महत्वपूर्ण बात जो मेरे लिए सबसे रोमांचित कर देने वाली बात रहेगी वो रहेगी लेवल टू मेंस, जिसमें हिंदी विषय के जो बच्चे रहेंगे। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले तो हिंदी वर्णमाला का ज्ञान रहेगा हमारा। वर्णमाला का अर्थ है, वर्ण कहते हैं स्वर और व्यंजन को, तो स्वर और व्यंजन के बारे में संपूर्ण विस्तृत जानकारी, वर्णों का वर्गीकरण करना, स्वर कितने भागों में बंटेंगे, व्यंजन कितने भागों में बंटेंगे, कितने भागों में उनका वर्गीकरण होता है वो। फिर देखिए विकारी और अविकारी दोनों है, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया विकारी शब्द हैं और अव्यय को अविकारी शब्द कहा जाता है। फिर इसके बाद देखिए व्याकरणिक कोटियां होती है, व्याकरणिक कोटियां, तो व्याकरणिक कोटियां होती है लिंग, वचन, काल, कारक, वाच्य और पुरुष, छह होती है।
लेकिन सुनिएगा, पुरुष जो है वो सर्वनाम में ही आ जाता है, उत्तम, मध्यम और अन्य, इसलिए उसको नहीं लिखा गया। मुख्य रूप से पांच व्याकरणिक कोटियां, लिंग, वचन, कारक, काल और वाच्य। वाच्य जो है वो अकर्मक, सकर्मक क्रिया पर ही निर्भर करता है पूर्णतः। तो अगर अकर्मक, सकर्मक क्रिया हम बेहतर समझते हैं तो वाच्य टॉपिक बहुत आसानी से समझ आता है। फिर विकारी शब्दों का रूपांतरण, लिंग बदलना, वचन बदलना, है ना, तो ये है। अच्छा, इसके बाद उत्पत्ति के आधार पर शब्द कितने होते हैं? तीन, चार, तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी, ये रहेगा। इसके बाद देखो रचना के आधार पर शब्द, मूल यौगिक और योगरूढ़ शब्द रहते हैं तीन, वो रहेगा। अर्थ के आधार पर अगर हम शब्दों की बात करें तो अर्थ के आधार पर एकार्थी होते हैं, अनेकार्थी होते हैं, विलोमार्थी होते हैं और पर्यायवाची होते हैं, ठीक है। और क्या रहेगा? वाक्यांश के लिए एक शब्द और शब्द युगम। शब्द युगम शब्दों का ऐसा जोड़ा जो बोलने और सुनाई देने में तो समान प्रतीत होता है, लेकिन उसके अर्थ क्या होते हैं? अलग-अलग। जैसे अभी हम परीक्षा पैटर्न पर बात कर रहे हैं ना, तो एक शब्द होता है परीक्षा और एक शब्द होता है परीक्षा। अब आप देखो ये शब्द जो है परीक्षा और परीक्षा बोलने और सुनने में तो समान ही लग रहे हैं, लेकिन इनका अर्थ अलग-अलग है, ध्यान रखिएगा। परीक्षा का अर्थ होता है इम्तिहान, और इस परीक्षा जिसमें ई की मात्रा ह्रस्व होती है, लघु होती है, छोटी कह सकते हो आप, उसका अर्थ होता है कीचड़, ये रहेगा। इसके बाद अपने आगे बात करें तो क्या रहने वाला है? संधि, समास, उपसर्ग और प्रत्यय, चार जो निर्माण के आधार पर शब्द बोला जाता है इनको, क्योंकि इनसे नए शब्दों का निर्माण होता है। संधि में भी नया शब्द बनता है, समास में भी, उपसर्ग भी नया शब्द बनाते हैं, प्रत्यय भी। इसके बाद शब्द शुद्धि और वाक्य शुद्धि, ये रहने वाला है, ठीक है। फिर अपने वाक्य पर विचार करेंगे कि वाक्य के अंग कितने होते हैं, दो होते हैं, उद्देश्य और विधेय। प्रकार कितने होते हैं, वाक्य का रूपांतरण कैसे किया जा सकता है, कैसे सरल से संयुक्त बनाया जाएगा, कैसे संयुक्त का मिश्र रूप बनता है, कैसे संयुक्त से सरल वाक्य बनता है, तो ये रूपांतरण रहता है, ठीक है। फिर इसके बाद विराम चिन्ह आएंगे, क्या उनका प्रकार रहता है, क्या उनका प्रयोग रहेगा। फिर इसके बाद क्या आएगा, मुहावरे और लोकोक्तियां और शब्द शक्ति, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना शब्द शक्ति। अच्छा, व्याकरण से संबंधित गद्यांश से प्रश्न पूछेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अपठित पद्यांश के भाव एवं व्याकरण से संबंधित प्रश्न, ठीक है, तो उसमें भी आप देखो भाव और व्याकरण से संबंधित प्रश्न ही आएंगे, कोई गंभीर समस्या नहीं है। और पारिभाषिक शब्दावली, जिसको प्रशासनिक शब्दावली भी बोला जाता है, पारिभाषिक या प्रशासनिक शब्दावली, ठीक है।
देखो, पारिभाषिक शब्दावली के साथ समस्या यही है कि हम जो शब्दों का सामान्य अर्थ समझते हैं प्रशासन की भाषा में या राजकीय भाषा में, उससे थोड़ा सा हटकर अलग अर्थ होता है कई बार। जैसे आप देखिए, कैपिटल का हम अर्थ सामान्य क्या होते हैं? राजधानी, कैपिटल राजधानी को कहते हैं। लेकिन प्रशासनिक शब्दावली में कैपिटल का सामान्य अर्थ लिया जाता है मुद्रा या राशि। तो ये रहेगा, इस पर भी अपने विस्तृत चर्चा करेंगे। तो साथियों, ये है हमारा L2 का हिंदी मेंस विषय का पाठ्यक्रम। तो ध्यान रखिएगा साथियों, हिमालय एजुकेशन हब आपके स्थित है रिद्धि सिद्धि चौराहा गुजर की थड़ी के पास, Jaipur. 25 तारीख से ऑफलाइन बैच शुरू हो रहे हैं और ऑनलाइन बैच भी शुरू हो रहे हैं। ऑनलाइन आप जो है वो संपूर्ण जानकारी ले सकते हो टीम के पास कॉल करके, ठीक है। अच्छा, और अपने बात करें, मैं आपको जो है वो सहायता के लिए ना एक कॉन्टैक्ट नंबर दे सकता हूं जिस पर आप सूचित कर सकते हैं, सूचना ले सकते हैं। डबल नाइन टू नाइन जीरो, तो क्या हो गया, निन्यानवे दो सौ नब्बे और सत्रह सात सौ तिरासी, one seven seven eight three. तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर क्या रहेगा, निन्यानवे दो सौ नब्बे सत्रह सात सौ तिरासी। हिमालय एजुकेशन हब का ये आपका कॉन्टैक्ट नंबर है जिस पर आप कोई भी सूचना जो है वो ले सकते हैं, संपूर्ण जानकारी ले सकते हैं, बैच से संबंधित कौन सा टीचर पढ़ाएगा, क्या टाइम बैच शुरू है, कब सेमिनार है। तो साथियों, अपना चयन सुनिश्चित करने के लिए एक बहुत ही अच्छी टीम के साथ जुड़िए। और इन्हीं शब्दों के साथ मैं विदा लेता हूं। और हिंदी व्याकरण मैं आपको बता ही चुका हूं और हिंदी विषय जो है वो पूरा का पूरा मेंस का मैं आपको करवाऊंगा। तो मैं पीसी रोज आपसे विदा चाहूंगा। आप सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।